Adani Wilmar एक ऐसा स्टॉक जिसमें पिछले चार क्वार्टर में रिटेलर्स ने भर भर के अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। हुआ ये कि अदानी के बाकी सारे स्टॉक्स इतना चल चुके थे कि कोई उनको लेने की हिम्मत ही नहीं कर रहा था। फिर out of nowhere Adani Wilmar का आईपीओ आता है। आईपीओ में जितने भी लोगों को फोमो मिस्ड आउट की फीलिंग होती है वो सीधा आते हैं Adani Wilmar के पास, अपनी पोजीशन बनाते हैं और धीरे धीरे उस पोजीशन को बढ़ाते भी जाते हैं। अब जो कंप्लीट अदानी के रिलेटेड इश्यूज हो रहा है, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई है, बांग्लादेश से ऑर्डर्स कैंसिल हो रहे हैं या फिर दिक्कतें बढ़ती जा रही है, इन सभी कारणों के चक्कर में अदानी के सारे के सारे स्टॉक्स टूट रहे हैं, तो ऑब्वियसली Adani Wilmar भी टूट रहा है। काफी सारे इन्वेस्टर्स ठगा हुआ सा महसूस कर रहे हैं इस कंप्लीट स्टॉक में। तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल में एनालिसिस करने वाले हैं Adani Wilmar का। देखिए, अगर हम बहुत सिंपल लैंग्वेज में Adani Wilmar का बिजनेस मॉडल समझने की कोशिश करें, बाय the way जिस समय इसका आईपीओ आया था उस समय मैंने इसी तरीके से आपको इसका बिजनेस मॉडल समझाया था। अगर इसका बिजनेस सौ रुपए का है तो अस्सी रुपए का बिजनेस तो आता है सीधा सीधा एडिबल ऑयल को ट्रेड करते हुए। ट्रेडिंग नहीं होती, एक जगह से खरीद लिया दूसरी जगह को बेच दिया, बस यही इनका होता है अस्सी परसेंट बिजनेस। एंड बाकी बीस परसेंट बिजनेस आता है फॉर्चून के ब्रांड से, मेनली हम बोल सकते हैं फॉर्चून ऑयल से। तो बीस परसेंट तो प्योर प्योर एफएमसीजी का बिजनेस है एंड बाकी अस्सी परसेंट इनका बिजनेस होता है जो मेनली होता है ट्रेडिंग के रिलेटेड। अब हम सबसे पहले रिजल्ट्स और ईपीएस और सेल्स की ग्रोथ रेट को चेकआउट करते हैं पिछले छह से आठ क्वार्टर में। आप चेकआउट करेंगे सितंबर 2022 में यहां पे ईपीएस की हमें डीग्रोथ देखने को मिली थी 69%। जून क्वार्टर में भी हमें 11% की डीग्रोथ देखने को मिली थी, पर इसी के अगेंस्ट में सेल्स अभी भी कंसिस्टेंटली मेंटेन है। ईपीएस की ग्रोथ रेट कोई अच्छी नहीं है जो हमें बहुत ज्यादा एक्साइट करे। अगर हम ईयर ऑन ईयर ईपीएस की बात करें तो 2022 में ईपीएस रफली था 6.92 में और 2023 में जो एक्सपेक्टेड है 7.75 के आसपास है, ज्यादा बड़ी इंक्रीज नहीं हो रही है। अब अगर हम सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके ओनरशिप पैटर्न की बात करें तो आप चेकआउट कर सकते हैं प्रमोटर की होल्डिंग 87.94% है। एज पर रूल इन्हें अपनी प्रमोटर की होल्डिंग आने वाले दो सालों में कम करके 75% के नीचे लानी पड़ेगी। मतलब यहां पे किसी ना किसी तरीके से हो सकता है ओएफएस आ जाए जिसके रूट के थ्रू इन्हें अपनी प्रमोटर की होल्डिंग को कम करके 75% के नीचे लाना पड़ेगा। मतलब इस स्टॉक में हमेशा आने वाले दो सालों तक यह हमेशा डर बना रहेगा कि कभी भी ओवरहेड सप्लाई आ सकती है। म्यूचुअल फंड्स की कोई मेजर होल्डिंग नहीं है, इंश्योरेंस कंपनीज की कोई होल्डिंग नहीं है, एफआईएस की होल्डिंग मार्च में थी टू परसेंट की जो रिड्यूस होते होते वन पॉइंट फाइव सेवन परसेंट के आसपास चली गई है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की कोई मेजर होल्डिंग नहीं है, रिटेलर्स की होल्डिंग सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट से बढ़ते बढ़ते नाइन पॉइंट वन सिक्स परसेंट पे पहुंच गई है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि रिटेलर्स ने हर क्वार्टर में धीरे धीरे स्टॉक को पसंद किया है और एवरेज डाउन करते गए हैं।
अगर हम मेजर शेयर होल्डर की बात करें तो पहले आता है अदानी कमोडिटीज जो 43.97% होल्ड कर रहा है। दूसरा आता है लेंसे पीटीई जो ऑब्वियसली फॉरेन की कंपनी है, इनका काउंटर पार्ट है जो 43.97% होल्ड कर रहा है। इनका जो फॉरेन का काउंटर पार्ट है उसका ट्रैक रिकॉर्ड फॉरेन के मार्केट में बहुत ज्यादा अच्छा नहीं रहा है, ये चीज ध्यान रखनी पड़ेगी। मैनेजमेंट टीम की मेन लिस्ट आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ डिस्कशन नहीं है। नेक्स्ट हम चलते हैं एनुअल फिगर पर और सबसे पहले चेकआउट करते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी। इनका 2022 में रिटर्न ऑन इक्विटी है 11% के आसपास, नॉर्मल एफएमसीजी कंपनी से काफी कम है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है 19.65% के पास, ओके ओके है। सेल्स की ग्रोथ रेट, ये इकलौता ऐसा फंडामेंटल का फिगर है जो इनका काफी अच्छा है। पिछले एक साल में 41% की इंक्रीज देखने को मिली है इनकी सेल्स में, जो काफी इंटरेस्टिंग हो जाता है। अगर हम आफ्टर टैक्स मार्जिन की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ 1.54% है, जो काफी कम होता है। यूजुअली इस टाइप के बिजनेस में हम एक्सपेक्ट करते हैं कि एटलीस्ट हमें आफ्टर टैक्स मार्जिन मिलेगा 8 टू 10% का बेयर मिनिमम, बट क्योंकि इनका मेन बिजनेस है जो 80% का बिजनेस है वो है ट्रेडिंग का बिजनेस, वहां पे ऑब्वियसली बड़ा मार्जिन नहीं छूट सकता। नेक्स्ट अगर हम चेकआउट करें नेट इनकम को तो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। सितंबर के क्वार्टर में डी ग्रोथ हुई है 65% से, जून के क्वार्टर में भी इंक्रीज हुआ है 2% से, पर कोई मेजर डेटा यहाँ पे नहीं अवेलेबल है और मेजर कोई इंप्रूवमेंट भी देखने को नहीं मिला है। चाहे प्री टैक्स इनकम हो चाहे ईबीआईटी हो, रेगुलरली डिक्रीज हो रहा है। ओवरऑल इनकी सेल्स बढ़ रही है, धीरे धीरे अपने मार्केट में पेनिट्रेट करते जा रहे हैं और सेल्स बढ़ने का मेन कारण ये भी है कि इन्होंने वॉल्यूम स्पेशली ट्रेडिंग बिजनेस में काफी अच्छे बढ़ाए हैं, जहां पे इनकी सेल्स तो अच्छी दिख रही है। मेन इंपॉर्टेंट होगा कि इस क्वार्टर में और आने वाले क्वार्टर में क्या इनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी इंक्रीज हो पाती है, ये आपके लिए और हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है। चलिए अब सीधा चलते हैं टेक्निकली इस कंप्लीट स्टॉक को वीकली बेसिस पे एनालाइज करते हैं। यहां पे आपके सामने टेक्निकल चार्ट, अगर आप टेक्निकल चार्ट देखेंगे तो सितंबर 2022 में इसने कप विथ हैंडल का पैटर्न का ब्रेकआउट दे रहा था 761 के ऊपर। ब्रेकआउट के बाद थोड़ा सा परफॉर्म भी करा पर वापस से रिटेस्ट होकर नीचे के लेवल पे जा चुका है। अब एटलीस्ट एटलीस्ट इसका लेवल होता है 423 का। जब तक ये स्टॉक 423 के ऊपर नहीं जाता है काफी ज्यादा दिक्कत में बना रहेगा। पर जिस तरीके का ये स्टॉक है, एक चीज ध्यान रखनी पड़ेगी, ये स्टॉक सीधा अपर सर्किट से लोअर सर्किट में और लोअर सर्किट से अपर सर्किट में आएगा। अगर हम इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग या पोजिशनल पर्पज से इस स्टॉक को स्टडी करना चाहते हैं तो 423 का लेवल होता है जिसके ऊपर हमारी नजर होनी चाहिए, इसके ऊपर ही कोई ट्रेड बन पाएगी। अगर हम प्योरली टेक्निकल पर्सपेक्टिव से बात करते हैं तो अगर हमें किसी में पोजीशन बनानी है, जिस भी दिन अगर हमें छोटे से स्टॉप लॉस से काम करना है, सपोज करते हैं स्टॉक लोअर सर्किट पे चल रहा है, ध्यान रखिएगा ये बहुत रिस्की फ्रेमवर्क है जो मैं आपको अंडरस्टैंड करवाने की कोशिश कर रहा हूं। सपोज करते हैं स्टॉक में back to back lower circuit लगता जा रहा है, जिस दिन लोअर सर्किट ओपन हो उस दिन अगर हम छोटी मोटी पोजीशन छोटे से स्टॉप लॉस से काम करें तो सीधा हमें लोअर सर्किट से अपर सर्किट का टैक्टिकल कॉल मिल सकता है। इस चीज का ध्यान रखना है। पर एक चीज इंपॉर्टेंट ये भी है कि जब हमारे टारगेट रिटर्न्स मिल रहे हैं प्रॉफिट बुक करना जरूरी है, क्योंकि जिस तरीके से लोअर सर्किट से अपर सर्किट पे जाएगा, अपर सर्किट से लोअर सर्किट में भी उतनी ही जल्दी जाने की पॉसिबिलिटी बनी रहेगी।
एक वापस से मेजर फॉल आया अदानी के ग्रुप में और सबसे पहला स्टॉक यही होगा जहां पे हमें करेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि फंडामेंटल्स में भी बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है और अभी भी स्टॉक एक अच्छे पीई के वैल्यूएशन में 70 के ऊपर का पीई ऑलरेडी चल रहा है, जो काफी डिफिकल्ट हो जाता है। अगर हमारे पास एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो बहुत सिंपल सी बात है, अगर आपके पास स्टॉप लॉस लगाया होगा तो आपका स्टॉप लॉस सेट हो गया होगा, इट इज एब्सोल्युटली ओके। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट इस हिसाब से करते हो कि भाई मैंने तो 10 स्टॉक में इन्वेस्ट कर दिया, एक स्टॉक जीरो हो जाएगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ऑब्वियसली आपका माइंडसेट क्लियर है, आपका स्टॉप लॉस फंडामेंटल बेसिस पे लगता है, जिसके लिए अभी आपको थोड़ा और इसको टाइम देना पड़ेगा। आई होप मैंने सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस स्टॉक के रिलेटेड कवर कर ली है। अब चलते हैं हम आज के पहले पार्ट पे जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले अगर हम इंडेक्स को चेकआउट करें तो सेंसेक्स और निफ्टी न्यूट्रल था, बैंक निफ्टी 0.28% पॉजिटिव था, मिड कैप इंडेक्स एकदम न्यूट्रल क्लोज हुआ, 873 स्टॉक एडवांस हुए जिसके अगेंस्ट में 1100 के आसपास स्टॉक डिक्लाइन हुए। कंपैरेटिवली पुअर था एडवांस लाइन रेशियो। आपने एक छोटी सी चीज चेकआउट करी है अभी तक या नहीं करी मुझे नहीं पता, पर आपके नोटिस में मैं डाल देता हूं, बजट के दिन से लेके जो बजट के दिन की रेंज थी वहीं पे मार्केट ऊपर और नीचे उस रेंज को रिस्पेक्ट करते हुए काम कर रहा है। कल के दिन है हमारी पॉलिसी वाला दिन, कल सुबह 10 बजे आने वाली है policy and I personally expect कि ये जो छोटी सी रेंज बनी हुई है कल के दिन ब्रेक अगर होनी है तो बहुत अच्छा संजोग भी है और टाइम भी है, मुहूर्त भी है, तो कल के दिन ये ब्रेक हो सकती है। इधर साइड पे तो ध्यान रखना पड़ेगा। अगर हम इंडेक्स की बात करें तो रियलिटी, प्राइवेट बैंक और फाइनेंशियल सर्विसेज अच्छा परफॉर्म करें, जिसके अगेंस्ट में ऑटो, एफएमसीजी, कमोडिटी थोड़ा सा कमजोर रहे। ऑटो, आईटी और उसी के साथ साथ बैंकिंग सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर होने वाले हैं नोटिस रखने के लिए। विक्स 14.12 पे है, काफी कंफर्टेबल है। निफ्टी की बात करें तो आज के दिन की रेंज थी 17,650 और हाई था 17,800। बाय द वे आपको कल ही बताया था कि यही रेंज है, नीचे वाली रेंज का हमारा लेवल था 17,670 के आसपास, ऑलमोस्ट उसी रेंज से बाउंस बैक आ गया। ऊपर का हाई की रेंज थी हमारी 17,820 के ऊपर, फ्रेश ब्रेकआउट था, तो ना हमें ब्रेकआउट दिया ना हमें ब्रेकडाउन दिया, किसी भी साइड की मेजर ट्रेड हमें नहीं दी, पर हाँ हम कह सकते हैं कि सपोर्ट से बाउंस बैक आ गया। एक ऐसा दिन था जो प्रीमियम ईटिंग डे था, पर पूरे दिन में जो डेटा बना हुआ था कंपैरेटिवली नेगेटिव साइड का डेटा था, ये हमें समझना पड़ेगा। चलिए चलते हैं फाइनल सेक्शन पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट। सबसे पहले हम एफआईएस और डीआईएस का डेटा चेकआउट कर लेते हैं। डीआईएस ने 1200 करोड़ की सेल करी, एफआईएस ने उतनी अमाउंट की परचेज करी। मेजर मोमेंटम हमें सिक्स्थ ऑफ फेब को देखने को नहीं मिला। देखना पड़ेगा कि कब होती है वापस से एफआईएस की बुल की तरह मार्केट में एंट्री। अब अगर हम चेकआउट करें इंट्राडे डेटा को तो सिंपल सा चार्ट मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया था। देखिए अगर आप इस चार्ट को चेकआउट करेंगे तो इंट्राडे स्ट्रेंथ हमें मिलनी थी 17,816 के ऊपर, जहां पे मार्केट नहीं गया उसी लेवल से रिवर्स हुआ और हमें नीचे मेजर ब्रेकडाउन मिलना था जब भी मार्केट 17,660 का लेवल क्रॉस करके नीचे जाता, इसी के लेवल से आपको बाउंस बैक मिल गया। तो एक बहुत प्यारी रेंज में काम किया है।
इवन आप चेकआउट करेंगे ना, पिछले बजट के बाद से मेजरली जो बजट के दिन की रेंज थी उसी रेंज के बीच में मार्केट काम कर रहा है। अब कल के दिन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है मार्केट का कि किसी भी साइड का ये डायरेक्शन पिक कर सकता है और हमें एक मेजर मूव मिल सकता है। क्योंकि आज के दिन डेटा नेगेटिव था तो नेगेटिव साइड के डायरेक्शन के भी चांसेस बनते हैं, इस चीज का ध्यान रखिएगा। अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें तो 17,816 के ऊपर हमारी प्योर एंट्री होती है। हो सकता है कल मार्केट नीचे खुले, थोड़ा सा नीचे की साइड काम कराए और नीचे की साइड काम कराने के बाद इवन अगर 17,750 के लेवल को क्रॉस करता है, ये प्योर प्योर कंडीशन पूरी समझेगा जो हम डिस्कस कर रहे हैं। पहली बहुत ही प्यारी कंडीशन और ट्रेड ये होती है कि मार्केट खुले फ्लैट या फिर हल्का सा नीचे खुले, फिर नीचे जाए एक बार 17,650, 625 तक के लेवल्स को क्रॉस टच करे और फिर अगर मूव करके 17,750 को क्रॉस करके ऊपर निकलता है तो एक लंबा पॉजिटिव दिन का ट्रेड हो सकता है। अगर मार्केट ओपन ही फ्लैट होता है तो 17,816 के ऊपर नई एंट्री बनेगी। अगर मार्केट को नेगेटिव होना है तो नेगेटिव होने के लिए हमें ट्रेड मिलेगी 17,664 के नीचे जाते ही। अगर अंडरकट करता है तो एक बार चाहे तो वैल्यू जोन में वापस से जा सकता है, जो वैल्यू जोन हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, हमारा जो लेवल पुराना वाला हो जाता है जहां पे एक बास्केट बाइंग की अपॉर्चुनिटी वापस से होती है। अगर मार्केट को वापस से इस रेंज को टेस्ट करना है, देखिए करना है नहीं करना मुझे नहीं पता, अगर करना है तो कल यानी कि वेनेसडे का दिन परफेक्ट होता है इस रेंज को टेस्ट करने के लिए या इस रेंज के आसपास जाने के लिए भी। अगर कल में नहीं जाता है तो फिर धीरे धीरे जैसे जैसे दिन बीतते जाएंगे चांसेस कम होते जाएंगे कि ये नीचे की रेंज में वापस से जाके मौका देगा। अभी जनरल मार्केट ट्रेंड भी न्यूट्रल में आ गया है, क्योंकि अगर हम डेली कैंडल पे चेकआउट करेंगे ना तो आपको पता चलेगा मार्केट ने सपोजिटली एक बॉटम बना के ढाई दिन तक उस बॉटम को सस्टेन कर लिया है। मार्केट ने ये यहां पे बॉटम बनाया और इस बॉटम वाले दिन को ढाई दिन तक सस्टेन कर लिया है, तो यहां पे जनरल मार्केट ट्रेंड न्यूट्रल में आ गया है। अब देखने वाली बात होगी क्या हमें फॉलो थ्रू स्ट्रॉन्ग डे मिलता है क्या, जहां पे वॉल्यूम भी ज्यादा हो और मार्केट भी 1.5% से ज्यादा बढ़े, तो general market trend up trend में आ जाएगा। एक स्ट्रॉन्ग डे चाहिए वॉल्यूम्स के साथ और general market trend up trend में आ सकता है, तो ध्यान रखिएगा इस बात का। अभी हम न्यूट्रल में हैं तो न्यूट्रल के अकॉर्डिंग काम करना, वैल्यू जोन पे जा रहे हैं तो वैल्यू जोन में एक छोटी सी रिस्क लेना काम रहेगा। अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी के लिए हमारा सपोर्ट की रेंज थी 41,000 के आसपास, वहीं से बाउंस बैक आया। कल के दिन की हमारी एक अपर साइड की रेंज अगर हम बात करें तो कभी भी ये 41,800, देखिए एग्जैक्टली बात करें तो 41,800 के ऊपर ही हम कुछ कर पाएंगे, उससे पहले कुछ भी करना काफी रिस्की हो सकता है, तो इस चीज को हमें रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। ऑल्दो हमें दिख रहा है कि छोटा सा यहाँ पे काम होता हुआ 41,650 के ऊपर भी मिल जाएगा, बट मैं इसको सेफ्टी मार्जिन रखते हुए 41,800 के ऊपर ही कोई काम करने की कोशिश करूंगा पॉजिटिव साइड का। 42,000 के ऊपर सस्टेन करते हैं तो बहुत अच्छी स्ट्रेंथ आएगी। कल के लिए भी 41,000, कल का ये लेवल थोड़ा सा नीचे हो जाएगा, ये हो जाएगा 40,900 का अल्टीमेट सपोर्ट के ऐसे काम करना चाहिए। अब अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स की बात कर ले, बाय the way कल के दिन अगर कोई मेजर मूव आना है तो बैंक निफ्टी लीड करेगा, इसकी प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, तो बैंक निफ्टी प्लस एक स्टॉक को मैं काफी दिनों बाद आपके लिए मेंशन कर रहा हूं, रिलायंस। इन दोनों स्टॉक के मोमेंटम पे ध्यान रखिएगा। रिलायंस अपने फाइनल सपोर्ट, देखिए रिलायंस का भी नाम लेना, लेने का ना एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है। आपको मैं इसका चार्ट ही दिखाता हूं। रिलायंस आप देखोगे इसका फाइनल सपोर्ट अगर आप डेली कैंडल पे जाके देखोगे, जो इसका अल्टीमेट अल्टीमेट सपोर्ट होता है 2255 का। ये मैंने कैंडल आज नहीं लगाई ये लाइन, जिस समय मार्केट यहाँ पे आया था तब भी यही लाइन थी, यहाँ पे भी यही लाइन थी, यहाँ पे भी कहा था कि फाइनल सपोर्ट यही है, इस सपोर्ट के पास जा रहा है। तो हो सकता है एक बार को अंडरकट कर जाए, बट ये लेवल इसके लिए डू एंड डाई का लेवल होने वाला है। चलिए अब सबसे पहले हम चेकआउट कर लेते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा को। अगर इसमें प्रॉफिट बुकिंग आनी है तो इसी रेंज से आनी है। तो अगर हमारे पास ट्रेड थी जो हमने यहाँ पे देखी थी, तो इस लेवल पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग करना या ट्रेल करना इंपॉर्टेंट होता है। जेएसडब्ल्यू हमने कल के दिन डिस्कस किया था, आज के दिन मूव आया है, पर अभी कल के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर कल ये कभी भी फोर सेवन हंड्रेड एंड फोर्टीन फिफ्टीन के आसपास से रेजिस्टेंस फेस करता है वापस से, तो नेगेटिव साइड की भी ट्रेड इसमें मिल सकती है, ये चीज का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टॉक है अंबुजा सीमेंट। देखिए जिस तरीके से अंबुजा सीमेंट ने यहाँ पे लोअर विक निकाल के निकालने की कोशिश करी है, अगर ये कभी भी ध्यान से समझेगा, इवन 390 के लेवल, मेरे हिसाब से इवन ये लेवल भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। 390 के लेवल के ऊपर जाते ही इमीडिएटली हमें 412 के और 427 तक के लेवल्स यहाँ पे ओपन हो जाते हैं। आज के दिन का लो हमारा हो जाएगा स्टॉप लॉस इस कंप्लीट स्टॉक में। तो कल के लिए अंबुजा सीमेंट काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है ट्रेडिंग के पर्सपेक्टिव के लिए, लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखना जरूरी है, क्योंकि अगर हमारा risk to reward ratio favour में नहीं है तो कोई मतलब नहीं होता ये सब काम करने का। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। ज्वाइन अभी तक आपने नहीं करी है मेंबरशिप तो सब्सक्राइब के पास में ज्वाइन बटन मिल जाएगा। Happy learning and I will see you very soon.